Are you ready? Let's go.
Movie की शुरुआत होती है एक एक को दिखाते हुए, जिसके योग में एक इंसान कुछ इंजेक्ट कर रहा था। कुछ ही देर के बाद में उस एक योग से एक दूसरा एक योग निकलता है और आज की हमारी मूवी इसी थ्योरी पर बेस्ड है। फिर हम कुछ वर्कर को देखते हैं जो कि हॉलीवुड की रोड पर स्टार बनाकर एक फेमस हीरोइन Elisabeth का नाम बना रहे थे। हॉलीवुड में जो भी फेमस स्टार होते थे उनके नाम इसी तरीके से रोड पर बनाए जाते थे। और इस समय Elisabeth हॉलीवुड के नंबर वन हीरोइन थी और पब्लिक उसके लिए पागल थी। उसे हर बड़ी मूवी और म्यूजिक एल्बम मिल रही थी। हर न्यूज़पेपर पर उसके बारे में लिखा जाता था, हर न्यूज़ चैनल पर उसका इंटरव्यू लिया जाता था, यहाँ तक कि उसे ऑस्कर अवार्ड भी मिल चुका था। लेकिन टाइम और एज किसी के लिए नहीं रुकता है और एंटरटेनमेंट की इंडस्ट्री में एक्टर्स को हमेशा से ऑब्जेक्ट की तरह यूज किया जाता है। जब तक उनकी बॉडी यंग है, उनके फेस पर रिंकल नहीं है, तब तक उन्हें ब्यूटीफुल माना जाता है। और यही हाल Elisabeth का भी हुआ। धीरे धीरे उसकी एज बढ़ी और उसका काम कम होता गया और अब वो पचास साल की हो चुकी है। इस समय उसे अब छोटे मोटे काम मिलते हैं, वो भी सिर्फ टीवी शोज पर। लेकिन अभी हाल फिलहाल में उसके पास में बस एक फिटनेस शो ही था। इसी तरीके से एक दिन Elisabeth अपना शूट खत्म करती है और उस दिन उसका बर्थडे भी था, लेकिन ज्यादा लोगों को उसका बर्थडे याद भी नहीं था। बस उसके एजेंसी के कुछ लोग ही उसका बर्थडे उसे विश करते हैं। फिर वो वॉशरूम की तरफ जाती है, लेकिन गर्ल वॉशरूम लॉक्ड था, तो इसीलिए किसी भी पर्सन को वहां पर न देखकर वो मेंस वॉशरूम चली जाती है। कुछ ही देर में एजेंसी का ऑनर रॉन वॉशरूम के अंदर आता है, जो किसी से कॉल पर बात करके उसकी एजेंसी के लिए नई मॉडल को ढूंढने के लिए कहता है, क्योंकि Elisabeth अब बूढ़ी हो चुकी थी और वो उनके लिए किसी काम की नहीं थी। उसके उस ऑस्कर अवार्ड से उनके शो की टीआरपी नहीं बढ़ सकती थी, तो इसीलिए शो के लिए नई लड़की मिलते ही रॉन Elisabeth को हमेशा के लिए रिप्लेस करने वाला था। अब रॉन को पता ही नहीं था कि Elisabeth उसी वॉशरूम में है, तो इसलिए उसके जाने के बाद में Elisabeth वहां से निकलती है, जिसे रॉन की बातों का काफी बुरा लगता है। फिर वो रॉन के साथ लंच करने जाती है और वहां पर रॉन उसे इनडायरेक्टली यही कहता है कि ऑडियंस को एक्ट्रेस की अट्रैक्टिव बॉडी में इंटरेस्ट होता है, नहीं तो शो कोई नहीं देखता है। उसकी बात से Elisabeth को समझ आ गया था कि उसका टाइम अब इस एजेंसी से जल्दी खत्म होने वाला है। ऊपर से जब वो घर वापस आ रही थी तो देखते हैं कि उसके इकलौते बैनर को भी तोड़ा जा रहा है। अपने उस टूटे बैनर को देखने के चक्कर में Elisabeth का एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन लकीली वो एक्सीडेंट ज्यादा बड़ा नहीं था, उसे बस थोड़ी बहुत चोटें आई थी। लेकिन अपने डूबते करियर के बारे में सोचकर वो हॉस्पिटल में रो रही थी। उसे रोता हुआ देखकर ओलिवर नाम का एक नर्स उसे देख लेता है, जिसके बाद में वो उसका स्पाइन चेक करता है। Elisabeth को लगता है कि उसकी स्पाइन में कुछ प्रॉब्लम है और तब ओलिवर उसे कहता है कि उसकी स्पाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वो कैंडिडेट बनने के लिए परफेक्ट है।
Elisabeth को उसकी बात कुछ समझ नहीं आती है और वो उसकी बात को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देती है, इसलिए वो ओलिवर से अपने कपड़े लेकर हॉस्पिटल से बाहर आती है। हॉस्पिटल से बाहर आने के बाद में Elisabeth को अपने जैकेट के पॉकेट में एक पेनड्राइव मिलता है जो कि ओलिवर ने ही वहां रखा था। उस पेनड्राइव में एक फोन नंबर था और एक पेपर पर लिखा हुआ था कि ये चीज उसकी जिंदगी बदल देगी। वो उस पेनड्राइव को पॉकेट में रखती है और तभी वहां पर उसका एक स्कूल फ्रेंड फ्रेड आता है। फ्रेड स्कूल टाइम से Elisabeth से प्यार करता था और उसकी हर सक्सेस को उसने आज तक फॉलो किया था। साथ ही उसके लिए Elisabeth आज भी सबसे ज्यादा खूबसूरत लड़की थी। Elisabeth भी इतने सालों के बाद में उससे मिलकर बहुत ही खुश थी। फ्रेड उसे अपना नंबर देता है और Elisabeth उसे किसी दिन अपने साथ में डिनर पर चलने का प्रॉमिस करती है। अब अगले दिन Elisabeth को उसकी एजेंसी से एक फ्लावर बुके और एक नोट मिलता है, जिसमें एजेंसी के लोगों ने उसे एक थैंक यू नोट भेजा था इतने सालों तक उनके लिए काम करने के लिए। मतलब कि Elisabeth को एजेंसी के लोगों ने निकाल दिया है। अब ऐसा लग रहा था कि Elisabeth की कम होती खूबसूरती को एजेंसी और झेलना नहीं चाहती है। इस बात से Elisabeth को बहुत ही हर्ट होता है, जिसके बाद वो पेनड्राइव से उसी वीडियो को देखने लगती है। उस वीडियो में एक आदमी ये कह रहा था कि अपने बूढ़े शरीर को भी एक नए यंग और ब्यूटीफुल वर्जन में बनाया जा सकता है, जहां पर मेन पर्सन एक मैट्रिक्स होगा। वो जब उनकी मेडिसिन अपनी बॉडी में इंजेक्ट करेगा तो उसके अंदर से एक नया कॉन्फिडेंट वर्जन बाहर निकलेगा, जिसे सब्सटेंस कहा जाएगा। उनका इंजेक्शन मैट्रिक्स के डीएनए से एक और नया सेल पैदा करेगा, जो कि सभी चीजों में उससे हंड्रेड परसेंट बेटर होगा। लेकिन दोनों रूप को एक बार में सिर्फ एक ही हफ्ता मिलेगा अपनी लाइफ को जीने के लिए, यानी कि एक वीक होगा मैट्रिक्स के लिए, तब सब्सटेंस सो जाएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह थी कि मेन मैट्रिक्स में ही कॉन्शियसनेस होगी और सब्सटेंस उसी का एक छोटा बेटर वर्जन होगा। दोनों की मिलकर एक ही सोल होगी और मैट्रिक्स बिना सब्सटेंस के कुछ नहीं है। यहीं पर यह वीडियो खत्म हो जाती है और Elisabeth को ये बातें फालतू लगती है, तो इसीलिए वो पेनड्राइव को डस्टबिन में फेंक देती है। फिर रात को वो एक बार में जाती है जहाँ पर वो यंग कपल को देखकर अकेला फील करती है। उसने अपनी लाइफ में करियर को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी थी और इस चक्कर में वो अपनी लाइफ में प्यार नहीं ला पाई। घर जाकर वो अपने अवार्ड्स को भी देखती है, लेकिन उसके सालों के हार्डवर्क के अवार्ड भी उसे खुशी नहीं दे पा रहे थे। उसके लिए उसका प्राइस तो लोगों के सामने हमेशा खूबसूरत बने रहना था। गुस्से में वो शोपीस को अपने फोटो पर फेंक देती है, जिससे कि उसके बड़े से फोटो का ग्लास टूट जाता है। फिर इसके बाद में Elisabeth उस पेनड्राइव से नंबर निकालकर उस मेडिसिन के लिए पर्सन को फोन करती है। मूवी में इस पर्सन का कोई नाम नहीं दिया गया है, लेकिन इसे समझने के लिए हम इसे वी कहेंगे। अब Elisabeth से मेडिसिन का ऑर्डर मिलने के बाद में वी Elisabeth के घर का एड्रेस लेता है और उसे भी एक एड्रेस देता है। अगले दिन Elisabeth को न्यूज़पेपर पर अपनी उसी एजेंसी का एड दिखाई देता है जहां पर वो इतने सालों से काम कर रही थी। और वो एजेंसी अब एक न्यू Elisabeth को ढूंढ रही थी और ऑडिशन के लिए उन लोगों ने एटीन से लेकर थर्टी इयर्स के बीच की यंग गर्ल्स को बुलाया था। उनका ये एड देखकर Elisabeth के अंदर और भी ज्यादा गुस्सा भर गया था। उसके बाद में वो लेटर को चेक करती है जो उसके घर डिलीवर हुए थे। उनमें से एक एनवलप वी की तरफ से भी आया था, जिसके अंदर Elisabeth को 503 नंबर का एक लॉकर कार्ड मिलता है। फिर वो वी से मिलने के लिए उसी एड्रेस के लिए निकल जाती है। वो जगह बाहर से एक बिल्कुल अबेंडन शॉप जैसी लग रही थी। Elisabeth उसी कार्ड से वहां का डोर ओपन करके अंदर जाती है। अंदर से बिल्कुल एक मॉडर्न लॉकर रूम की तरह दिखाई दे रहा था। उसमें कई सारे लॉकर थे। फिर Elisabeth उस कार्ड से अपना लॉकर 503 को खोलती है, जिसके अंदर उसे एक बॉक्स मिलता है और उसे लेकर Elisabeth अपने घर पर आ जाती है। घर आकर जब वो बॉक्स खोलती है तो उसमें से पहले निकलता है एक्टिवेटर, जो कि मेन इंजेक्शन था, जिसे सिर्फ एक ही बार यूज किया जाना था। दूसरा आइटम निकलता है स्टेबलाइजर, जो कि Elisabeth को दूसरा रूप यानी कि सब्सटेंस को लेना था, हफ्ते के हर सात दिन सातों बार। और ये स्टेबलाइजर Elisabeth की बोन से निकाला जाएगा, जिसे हम नॉर्मल भाषा में बोन मेरो समझ सकते हैं। तीसरा आइटम था स्विच, जिसमें एक पाइप था। सातों दिन के एंड में पाइप का एक एंड Elisabeth की बॉडी में इंजेक्ट होगा और दूसरा एंड सब्सटेंस की बॉडी में इंजेक्ट किया जाएगा। और दोनों का ब्लड एक दूसरे के अंदर जाते ही दोनों में से कोई एक नींद से जाग जाएगा अपना काम करने के लिए। फोर्थ आइटम निकलता है मैट्रिक्स का खाना और सब्सटेंस का खाना। अगर सब्सटेंस सो रही होगी तो ये फूड उसे सात दिन के लिए सब्सटेंस की बॉडी में इंजेक्ट करके उसे खिलाया जाएगा, और अगर मैट्रिक्स हो रही होगी तो मैट्रिक्स को भी उसी तरह खिलाया जाएगा। अब बॉक्स के आखिर में एक नोट मिलता है जिसमें ऐसा लिखा था कि मैट्रिक्स खुद को सिर्फ एक बार एक्टिवेट कर सकती है, और याद रहे मैट्रिक्स और सब्सटेंस तुम ही हो, यानी कि दोनों एक ही है। फिर इसके बाद Elisabeth बाथरूम जाती है और अपने सभी कपड़े खोलकर सोचने लगती है कि उसे ये करना चाहिए या नहीं, किसी अनजान इंसान से इंजेक्शन लेकर उसे अपनी बॉडी में इंजेक्ट करना। लेकिन जब वो अपनी बूढ़ी बॉडी और अपने रिंकल भरे फेस को देखती है तो वो खुद को रोक नहीं पाती है। वो फिर से खूबसूरत बनने के लिए अपने अंदर एक्टिवेटर का इंजेक्शन इंजेक्ट कर लेती है और कुछ ही देर में उसे अपनी बॉडी में बहुत ही पेन फील होने लगता है। उसकी पूरी बॉडी कांपने लगती है और उसकी स्पाइन भी क्रैक होने लगती है। उसकी आंखों की कॉर्निया एक से दो होने लगते हैं, मतलब कि उसका डीएनए अपना एक और डुप्लीकेट पैदा कर रहा था। फिर धीरे धीरे Elisabeth की स्पाइन की तरफ से उसकी बैक की स्किन दो पार्ट में फट जाती है और उसके अंदर से उसका दूसरा रूप यानी कि सब्सटेंस बाहर आता है। कुछ देर के बाद में उस सब्सटेंस की जब आंखें खुलती है तो वो अपने हाथों को देखती है जो बिल्कुल न्यूबॉर्न बेबी की तरह यंग और सॉफ्ट हाथ थे। फिर वो ग्लास में अपना फेस और अपनी बॉडी को देखती है जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल था, जिसे देखकर सब्सटेंस बहुत ही खुश थी। साथ ही उसकी बॉडी पर वही बर्थ मार्क भी था जो कि Elisabeth की बॉडी में था, क्योंकि वह Elisabeth से ही निकली थी। लेकिन ये रूप बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और बेटर था। फिर इसके बाद में सब्सटेंस Elisabeth की बॉडी को देख रही थी कि तभी उसे वॉमिटिंग होने लगती है, क्योंकि उसने अभी तक अपना स्टेबलाइजर नहीं लिया था। पर पहले वो Elisabeth की बैक की स्किन को सिलती है जो कि दो भागों में फट चुकी थी और उसमें से काफी खून भी निकल गया था। ये करते टाइम उसे बहुत ही बुरा लग रहा था, क्योंकि वो थी तो Elisabeth का ही पार्ट। एक समय ऐसा आता है जब Elisabeth की आंखें खुली थी और उसकी बॉडी सांस ले रही थी, लेकिन वो एक पैरालाइज हालत में थी। फिर सब्सटेंस Elisabeth की बॉडी में उसका फूड इंजेक्ट करती है, फिर वो सो जाती है। फिर अब अगले दिन नहाने के बाद में उसे अचानक से चक्कर आने लगते हैं और उसकी नाक से खून निकलता है। उसे तुरंत स्टेबलाइजर लेना होगा, नहीं तो बहुत ही बुरा हो सकता था।
जिसके बाद में वो स्टेबलाइजर का इंजेक्शन Elisabeth की स्पाइन की बोन में डालकर उसके अंदर से स्टेबलाइजर निकालती है और अपनी बॉडी में इंजेक्ट करती है। फिर उसे नॉर्मल फील होता है और उसकी नाक से खून निकलना भी बंद होता है। फिर जब वो लिविंग रूम में एक्सरसाइज कर रही थी तो उसे डस्टबिन में उसी न्यूज़पेपर में एजेंसी का ऑडिशन नजर आता है और वो ऑडिशन के लिए निकल जाती है। रास्ते में उसे एक बॉडी सूट पसंद आता है जिसे वो खरीद लेती है और उसी को पहनकर वो ऑडिशन में जाने लगती है। अब ऑडिशन में एजेंसी के लोगों को एक भी लड़की पसंद नहीं आ रही थी, लेकिन जब वे लोग सब्सटेंस को देखते हैं तो वो एक ही बार में उसे सिलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि उसके जैसी खूबसूरत लड़की वहां पर और कोई नहीं थी। रॉन उसे देखकर ही शॉक्ड हो चुका था, क्योंकि आज तक उसकी एजेंसी ने इतने खूबसूरत लड़के के साथ में कभी काम नहीं किया था। लेकिन उसे ये नहीं पता था कि जिस Elisabeth को उन्होंने काम से निकाला है ये उसी Elisabeth की बॉडी से निकली हुई एक सब्सटेंस है। सब्सटेंस को अब काम मिल चुका था और काम के लिए अब नाम होना भी जरूरी था, तो सब्सटेंस इसीलिए अपना नाम सबको सू बताती है और अब से हम उसे सू ही कहेंगे। सू को एजेंसी से वही फिटनेस शो मिलता है जो कि Elisabeth क्या करती थी, क्योंकि टैलेंट दोनों में ही सेम था और दोनों को सेम चीज़ें ही करना आती थी। लेकिन यहाँ पर सब्सटेंस और मैट्रिक्स दोनों एक वीक छोड़कर एक वीक ही अपनी लाइफ जी सकते थे, मतलब कि एक वीक Elisabeth के लिए और एक वीक सू के लिए। इसलिए सू रॉन से हर दूसरे वीक की छुट्टी मांगती है और उसे झूठ बोलती है कि उसे कंट्री साइड में उसकी बीमार माँ को देखने जाना होता है। रॉन भी उसकी हर कंडीशन को मान जाता है, क्योंकि सू की अट्रैक्टिवनेस उसकी शो की टीआरपी नंबर वन पर लाने वाली थी। पहले वीक के अंदर सू को काफी ज्यादा सक्सेस मिल चुकी थी। उसका फोटोशूट होता है और उसकी फोटोशूट का बहुत बड़ा बैनर उसके अपार्टमेंट के सामने लगाया जाता है और तो और पूरे शहर में भी उसके बैनर लगते हैं। और शो के पहले एपिसोड की रिहर्सल भी बहुत ही अच्छी जा रही थी। इसी तरह सात दिन बीत चुके थे और अब टाइम था स्विच करने का। सू का सात दिन का स्टेबलाइजर भी खत्म हो चुका था, जिसके बाद में सू बाथरूम जाती है। फिर स्विच के पाइप का एक एंड सू अपने हाथ पर और दूसरा एंड Elisabeth के हाथ पर इंजेक्ट करती है। दोनों का खून पाइप से निकलकर एक दूसरे की बॉडी में जाता है और Elisabeth अपनी नींद से जाग जाती है और सू सात दिन के लिए सो जाती है। नींद से उठते Elisabeth को थोड़ा बहुत अपनी बॉडी में और अपने जख्मों पर पेन होने लगता है, लेकिन सू की खूबसूरती को देखकर वो इन सभी चीज़ों को इग्नोर कर देती है। सीन कट होता है और फिर वो अगले दिन सू की बॉडी में खाना इंजेक्ट करती है। अब अगले दिन Elisabeth के पास में वी की तरफ से एक लेटर आता है, जहां पर लिखा हुआ था कि उसकी रिफिल की किट उस एड्रेस पर डिलीवर हो चुकी है। मतलब दोनों बॉडी के लिए जो फूड सैंपल था वो हर हफ्ता डिलीवर होगा। ऐसे ही सात दिन कंप्लीट हो जाते हैं और अब सू अपनी लाइफ जी रही थी। पहले दिन वो Elisabeth की बॉडी से सात दिन का स्टेबलाइजर निकालकर फ्रिज में रख लेती है। उसके बाद में वो Elisabeth की बॉडी को बाथरूम में देखना चाहती है। जब वो सब्सटेंस जाग रही होती है तब मैट्रिक्स बाथरूम में ही पड़ी रहती है और ये बिल्कुल भी सही नहीं था, क्योंकि बाहर का कोई इंसान अगर उनके बाथरूम में गया तो उनकी सच्चाई सबके सामने आ सकती थी।
तभी सू नोटिस करती है कि बाथरूम की एक वॉल के पीछे खाली जगह थी और वहां पर वो अपना एक सीक्रेट रूम बना सकती है और इसीलिए वो बाथरूम के एक वॉल के पीछे एक सीक्रेट रूम बनाने के काम में लग जाती है। सू के काम से बहुत ही नॉइज हो रहा था, तो इसलिए उसका नेबर जॉन उसकी कंप्लेंट करने आता है। उसे सू के बारे में अब तक पता नहीं था, वो तो उसे Elisabeth समझकर उसे काफी बुरा भला कहने आया था, लेकिन जब वो सू की खूबसूरती को देखता है तो उसके सामने कुछ बोल ही नहीं पाता है। उल्टा बिना किसी कंप्लेंट के वो घर से चला जाता है। सू फिर Elisabeth की बॉडी को उसे सीक्रेट रूम के अंदर रख देती है। उसकी बड़ी सी फोटो को भी सू वहीं पर रख देती है। अगले दिन सू अपने फिटनेस शो का पहला शूट करती है और उसकी परफॉर्मेंस एजेंसी के सभी लोगों को बहुत ही पसंद आती है। सू को भी अब उसके सक्सेस से बहुत ही मजा आ रहा था। साथ ही उसके बहुत ही दोस्त बन चुके थे। उसी रात को टोरी नाम के एक लड़के को घर पर लेकर आती है ताकि वो उसके साथ में वन नाइट स्टैंड कर सके। दोनों मेकआउट कर ही रहे थे कि तभी सू को चक्कर आने लगते हैं और उसकी नाक से खून भी निकलने लगता है, क्योंकि आज उसका सातवां दिन कंप्लीट हो रहा था और अब Elisabeth को जागना था और सू को सोना था। वहीं पर Elisabeth का खाना भी खत्म हो चुका था और उसकी बॉडी को जागना था, तो इसके लिए उसकी बॉडी कांप रही थी। लेकिन यहाँ पर सू को टोरी के साथ में रात बिताना थी, तो इसलिए वो Elisabeth की बॉडी से एक दिन का स्टेबलाइजर निकालकर अपने अंदर इंजेक्ट कर लेती है। अब स्टेबलाइजर इंजेक्ट करने के बाद में सू टोरी के साथ में इंटीमेट भी होती है। सीन कट होता है और अगले दिन दोनों अपनी बॉडी को स्विच करती है और इस हफ्ते Elisabeth जीने वाली थी, लेकिन अपनी नींद से उठने से पहले Elisabeth को ऐसा सपना आता है कि सू की बॉडी से उसका मांस छोटे छोटे टुकड़ों में फ्लोर पर गिरा हुआ है। लेकिन Elisabeth इस सपने को इग्नोर करके लिविंग रूम में जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि पूरे घर में अल्कोहल की बोतल थी। साथ ही वहाँ पर टोरी का हेलमेट भी पड़ा हुआ था और टोरी ने वहाँ पर एक नोट भी छोड़ा था जिसमें लिखा हुआ था कि वो अपने हेलमेट को बाद में लेकर जाएगा। तभी Elisabeth अपने हाथ के एक फिंगर को नोटिस करती है जो कि बाकी फिंगर से दस साल बूढ़ी लग रही थी। उस फिंगर में बहुत सारे रिंकल पड़ गए थे और वो अपने फिंगर को बहुत बार वॉश भी करती है, ये सोचकर कि इसकी उंगली पहले जैसी हो जाएगी। तभी वो अपने पीठ पर एक छोटे से होल को नोटिस करती है और सू के पास में वही स्टेबलाइजर का इंजेक्शन पड़ा हुआ था, जिससे वो समझ चुकी थी कि सू ने एक दिन एक्स्ट्रा उसके अंदर से स्टेबलाइजर निकाला था। मतलब कि जब भी सू एक्स्ट्रा डेज का स्टेबलाइजर Elisabeth की बॉडी से निकालेगी तो Elisabeth की बॉडी का थोड़ा थोड़ा पार्ट दस साल ज्यादा बूढ़ा हो जाएगा। फिर Elisabeth वी को कॉल करके इस बारे में बताती है। वी उसे समझाता है कि जो हो चुका है वो उसे बिल्कुल भी नहीं बदल सकते हैं और वे दोनों अलग नहीं बल्कि एक ही हैं और इसलिए दोनों को मिलकर बैलेंस करके चलना होगा। इस बात से Elisabeth को बहुत ही गुस्सा आता है और वो टोरी का हेलमेट घर के बाहर फेंक देती है। Elisabeth इस बात से नाराज थी कि सू की गलती की वजह से उसका नुकसान हो रहा है। तभी वो टीवी पर सू के फिटनेस शो का पहला एपिसोड देखती है, जहाँ पर सू बहुत ही अच्छी लग रही थी और उसका परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा था। साथ ही उसका नेबर जॉन भी टीवी पर सू का शो देखने के बाद में सू को डेट के लिए पूछने आता है। अब Elisabeth ने डोर नहीं खोला था तो उसे लग रहा था कि अंदर सू है, लेकिन जो भी हो इन सब अटेंशन और सू के सक्सेस की वजह से Elisabeth को काफी अच्छा फील हो रहा था, इसलिए Elisabeth का गुस्सा सू के लिए शांत हो जाता है।
फिर अब Elisabeth उसी एड्रेस पर फिर से रिफिल किट की डिलीवरी लेने के लिए जाती है, पर इस बार उसे ऐसा फील होता है कि कोई इंसान उसका पीछा कर रहा है, इसलिए वो तुरंत वहां से पार्सल लेकर उस रेस्टोरेंट में आती है। रेस्टोरेंट में भी वो अपना ग्लव नहीं खोलती है। उसे अपनी उसी उंगली से काफी एम्बेरसमेंट फील हो रहा था। तभी वहां पर बैठा एक बूढ़ा आदमी उससे बात करता है। उस बूढ़े आदमी के हाथ में भी वही बर्क मार्क था जो कि Elisabeth ने हॉस्पिटल के नर्स ओलिवर के हाथ में देखा था। साथ ही उस बूढ़े आदमी के पास में लॉकर का वही कार्ड भी था, मतलब कि ओलिवर उसी बूढ़े अंदर से निकला हुआ एक यंगर सेल्फ है। और यहाँ पर ये बूढ़ा आदमी ही Elisabeth का पीछा कर रहा था, क्योंकि वो ये देखना चाहता था कि Elisabeth इस प्रोसेस को करने के बाद में कितनी खुश है। उस बूढ़े आदमी के मुताबिक उसका दूसरा रूप उसे ऐसा फील कराएगा कि उनका इस दुनिया में होना बिल्कुल वेस्ट है और धीरे धीरे और धीरे धीरे उसका दूसरा रूप उसे खाता जाएगा। उस बूढ़े आदमी की बात सुनकर Elisabeth काफी ज्यादा डर जाती है और वहां से भागकर घर की तरफ आती है। तभी उसका सामना टोरी से होता है जो कि अपना हेलमेट लेने के लिए आया था। टोरी बहुत ही हैंडसम था और Elisabeth को इस बात से जेलस फील होता है कि Sue को एक ही रात में इतना हैंडसम लड़का कैसे मिल गया। ऊपर से हर लड़का उसी का दीवाना था, इसीलिए वो घर जाकर अपने स्कूल फ्रेंड फ्रेड को कॉल करके उसे डेट के लिए पूछती है। फ्रेड बचपन से Elisabeth से प्यार करता था, तो डेट की बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है। जिसके बाद वे दोनों आज रात को आठ बजे मिलने का प्लान करते हैं। डेट के लिए Elisabeth एक रेड कलर की ड्रेस पहनती है और अपने हाथों में ग्लव भी पहनती है। पचास साल की उम्र में Elisabeth काफी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी और आज भी वो बहुत ही अच्छी दिखती थी। अपनी डेट के लिए Elisabeth आज बहुत ही एक्साइटेड थी और जाने से पहले वह एक बार Sue को चेक करती है, जिस दौरान Sue का यंग फेस देखकर Elisabeth को खुद में काफी कमी नजर आती है, इसीलिए वो फिर से थोड़ा सा मेकअप कर लेती है। फिर वो घर से निकलने ही वाली थी कि तभी उसकी नज़र उस घर के सामने लगे Sue के बैनर पर जाती है, जहां पर वो Sue की यंग और अट्रैक्टिव बॉडी को नोटिस करती है, जिसके बाद में वो खुद की बॉडी के लिए थोड़ा एम्बेरस्ड फील करती है और इसीलिए वो एक स्कार्फ से अपने क्लीवेज को ढक लेती है। धीरे धीरे उसके चेहरे से खुशी कम होती जा रही थी। वो फिर से एक बार मेकअप करती है और इस बार जब वो घर से बाहर निकलने वाली थी कि फिर से उसे Sue का यंगर फेस याद आता है, जिस वजह से वो खुद को कॉन्फिडेंट फील नहीं करती है। अब उसे खुद से घिन आने लगी थी और Sue के सामने वो खुद को जरा भी खूबसूरत नहीं मानती थी। इधर फ्रेड देर रात तक रेस्टोरेंट में Elisabeth का वेट करता है, लेकिन Elisabeth ना ही डेट पर जाती है और ना ही फ्रेड का कॉल उठाती है। फ्रेड ये सोच लेता है कि Elisabeth बहुत बड़ी हॉलीवुड स्टार है और इसलिए उसने डेट कैंसिल कर दी, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि Elisabeth समझ ही नहीं पाई है कि फ्रेड के लिए सबसे खूबसूरत लड़की वही है। अब रात में गुस्से में Elisabeth बहुत सारा खाना खा लेती है और सो जाती है। अब अगले दिन Sue के जागने की बारी थी, जहां पर उसकी नींद एक भयानक सपने से खुलती है। उसके सपने में Sue अपने फिटनेस शो को शूट कर रही थी, जिस दौरान उसकी कमर पर एक बड़ा सा पिंपल एक पल के लिए अपीयर होता है और कैमरा पर वो चीज़ रिकॉर्ड हो जाती है। वो डर कर ड्रेसिंग रूम में जाती है और उस पिंपल को टच करती है और पिंपल जैसी चीज़ उसकी स्किन के अंदर मूव हो रही थी। वो जब उस पिंपल को बेली बटन तक लाती है तो वहां से एक चिकन का लेग पीस बाहर निकलता है। यह सपना सू के लिए काफी डिस्टर्बिंग था। ऊपर से पिछली रात Elisabeth ने भी चिकन और बहुत सारा खाना खाया था। इस बात से सू गुस्सा होकर वी को कॉल करके कहती है कि उसे अपने लिए टाइम नहीं मिलता है और Elisabeth बस दिन भर खाती रहती है और टीवी देखती रहती है। तब भी उसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम दोनों एक ही हो और इसीलिए बैलेंस करके चलना पड़ेगा, लेकिन सू गुस्से में उसकी बात नहीं सुनती है। तो वहां पर शूट का काम बंद पड़ा था और रॉन उसे ऑफिस में मिलने बुलाता है। रॉन से उसे पता चलता है कि सू की वजह से उनके शो की टीआरपी नंबर वन पर पहुंच चुकी है और इसलिए अब रॉन सू के साथ में न्यू ईयर पर एक लाइव शो करेगा, वो भी 50 मिलियन लोगों के सामने। इससे सू को काफी ज्यादा सक्सेस मिलने वाली थी। और अब सू के पास में एक के बाद एक बड़े advertisement, TV show, news interviews, photoshoot के काम आ रहे थे। इसलिए एक वीक का टाइम सू के लिए बहुत ही कम था और वो बार बार लगातार एक मंथ तक Elisabeth की बॉडी से स्टेबलाइजर निकाल रही थी और अपने लिए उस टाइम को यूज कर रही थी। जब फाइनली सू को कुछ दिन की छुट्टी मिलती है तो खुद को स्विच कर लेती है, लेकिन जागने के बाद में Elisabeth अपनी हालत को देखकर शॉक्ड थी और जोर जोर से रो रही थी। एक महीने तक लगातार स्टेबलाइजर निकालने की वजह से Elisabeth की आधी बॉडी 80 साल की बूढ़ी औरत की तरह दिख रही थी। गुस्से में Elisabeth वी को कॉल करके सभी बातें बताती है। तब भी उसे यह सब रोकने का एक ऑप्शन देता है कि सू की कॉन्शियसनेस को खत्म कर दे, लेकिन Elisabeth की बॉडी की हालत अब तक जितनी भी खराब हुई थी वो पहले जैसी ठीक नहीं हो सकती थी। Elisabeth की आधी बॉडी तो खराब हो ही चुकी थी और सू को खत्म करने के बाद में सू की सक्सेस की खुशी भी उसे मिल नहीं पाएगी, तो इसलिए वो वी के इस ऑप्शन को रिजेक्ट कर देती है। फिर भी उसे अपनी हालत को लेकर सू पर गुस्सा आ रहा था। उसकी आधी बॉडी 80 साल की बूढ़ी औरत जैसी हो गई थी और उसे एक पैर से चलने में भी प्रॉब्लम हो रही थी। वो उस पैर की बोन को थोड़ा क्रैक करके किसी तरह चेयर से उठती है और रॉन का दिया हुआ गिफ्ट खोलती है, जहाँ पर उसे एक रेसिपी बुक मिलती है। इन सबसे अपना मूड सही करने के लिए Elisabeth उस रेसिपी बुक को फॉलो करके बहुत सारा खाना बनाती है। तभी उसे टीवी शो के ऊपर सू का एक न्यूज इंटरव्यू दिखाई देता है, जिससे उसे पता चलता है कि सू को एक हॉलीवुड की फिल्म में भी ऑफर हुई है। साथ ही सू शो के होस्ट के साथ में मिलकर Elisabeth का मजाक भी बना रही थी। इस बात से Elisabeth को बहुत ही गुस्सा आता है। गुस्से में वो टीवी और खाने को विंडो को उस तरफ फेंकने लगती है, जहां से सू का बैनर दिखाई देता है। यहाँ तक Elisabeth उस विंडो पर न्यूज़पेपर तक लगा देती है ताकि उसे सू का बैनर नहीं दिखाई दे। सू का फेस अब उसे इरिटेट कर रहा था और उसे अपने फेस से घिन आ रही थी। एक तरफ उसका दिमाग कह रहा था कि उसे सू को खत्म कर देना चाहिए और दूसरी तरफ उसका दिल ये कह रहा था कि सू के जरिए उसे इस सक्सेसफुल लाइफ को एंजॉय करना चाहिए। अब इसी तरह सात दिन खत्म हो चुके थे और अब सू अपनी नींद से जागती है। वो घर की हालत देखकर शॉक थी। हर तरफ सामान और खाना बिखरा हुआ था और ये सब सू को ही साफ करना था। Elisabeth के इस बिहेवियर से सू इतना ज्यादा गुस्सा थी कि वो सारे बॉटल उस सीक्रेट रूम में लाती है और Elisabeth की बॉडी से स्टेबलाइजर निकालकर सभी बॉटल में भरने लगती है। और ये सब काम सू बहुत ही गुस्से में और अग्रेसिवली कर रही थी। उसने सोच लिया था कि वो वापस नहीं सोने वाली है और वो Elisabeth के स्टेबलाइजर को यूज करके पूरी लाइफ जिएगी। एक ही जगह से बार बार स्टेबलाइजर निकालने की वजह से Elisabeth की पीठ पर एक बड़ा सा पिंपल हो गया था, जिसमें से पस भी बाहर आ रहा था। इस तरह तीन महीने बीत जाते हैं और सू ने अब तक इंडस्ट्री में बहुत बड़े बड़े काम कर लिए थे और कल रात नौ बजे उसकी लाइफ का सबसे बड़ा शो था, new year's eve live show, जिसके लिए सू काफी ज्यादा एक्साइटेड थी। जिस एजेंसी तो वहीं उसी एजेंसी ने सू को भी वो रेड रोज का गिफ्ट भेजा था और उसका बहुत ही हैंडसम बॉयफ्रेंड भी था। जो चीजें Elisabeth को भी नहीं मिली थी वो भी सू को मिल रही थी। शो से पहले रात को सू अपने बॉयफ्रेंड डैनी के साथ थी और सोने जाने से पहले वो Elisabeth के अंदर से स्टेबलाइजर निकालना चाहती है, लेकिन उसकी बॉडी से जरा सा भी स्टेबलाइजर नहीं निकलता है, क्योंकि इन तीन महीनों में सू ने एक बार भी Elisabeth की बॉडी को एक बार भी खाना नहीं इंजेक्ट किया था और बिना खाने से उसकी बॉडी से स्टेबलाइजर कैसे निकलेगा। अब सू की हालत भी खराब हो रही थी और उसे चक्कर आ रहे थे। उसकी नाक से खून निकल रहा था और वी को कॉल करके वो अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताती है। तब भी उसे स्विच करने को कहता है, क्योंकि फिर से स्टेबलाइजर को Elisabeth की बॉडी में रीजनरेट होने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए होगा। साथ ही मैट्रिक्स और सब्सटेंस में से कुछ दिनों के लिए दोनों का जागना जरूरी है। ऊपर से तीन महीने से ज्यादा सब्सटेंस यानी कि सू जागी नहीं रह सकती थी। उसको अब स्विच करना ही होगा। सू को स्विच करना ही नहीं था, लेकिन ये अब उसकी मजबूरी बन गई थी। बिना स्टेबलाइजर के उससे चला भी नहीं जा रहा था। किसी तरह गिरते पड़ते वो वॉशरूम के उसे सीक्रेट रूम तक आ जाती है और Elisabeth से स्विच करती है। जब Elisabeth अपनी नींद से जागती है तो खुद को देखकर चिल्ला देती है। उसकी आवाज बेडरूम में बैठा जॉन भी सुन लेता है। वो वॉशरूम के अंदर आने ही वाला था कि सही समय पर Elisabeth डोर को लॉक कर देती है। तब जाकर जॉन Elisabeth को नहीं देख पाता है। उसे दरवाजे के सामने खून दिखाई देता है तो उसे ऐसा लगता है कि सू को पीरियड आए होंगे, पर जब वो Elisabeth की भयानक आवाज सुनता है तो घर को छोड़कर भाग जाता है, क्योंकि वो भी सू की ब्यूटी और अट्रैक्टिव बॉडी के पीछे था और वो उससे कोई प्यार व्यार नहीं करता था। तो वहीं पर Elisabeth जब अपनी इस हालत को देखती है तो बिल्कुल शॉक्ड थी। वो सौ साल से भी ज्यादा बूढ़ी लग रही थी, जिसके सर पर बाल नहीं थे। उसके पूरे शरीर की स्किन लूज हो गई थी और उसके रिंकल भी आ गए थे। उसकी स्पाइन भी मुड़ चुकी थी और उसकी पीठ पर एक बहुत बड़ा पिंपल था। उसके पैर की हड्डियां भी टेढ़ी मेढ़ी हो गई थी, मतलब कि वो एक बहुत ही भयानक बूढ़ी औरत बन चुकी थी। Elisabeth को चलने में काफी मुश्किल हो रही थी, लेकिन फिर भी वो किसी तरीके से लिविंग रूम में जाती है। फिर वी को कॉल करती है कि वो ये सब खत्म करना चाहती है, क्योंकि अब अगर उसके सोने के बाद में सू जाग गई तो स्टेबलाइजर लेने के नाम पर वो Elisabeth के साथ में और भी बुरा बर्ताव करेगी और हो सकता है कि वो जिंदा भी न बचे।
Elisabeth की बात सुनकर भी उसे कल उसी एड्रेस पर पार्सल ले जाने को कहता है। उसके बाद में Elisabeth अपनी बड़ी सी फोटो को फिर से लिविंग रूम में लगा देती है। अब जाकर उसे समझ में आया था कि 50 साल की उम्र में वो कई ज्यादा खूबसूरत थी, लेकिन अब जो हो गया था वो वापस नहीं आ सकता था। पर अभी भी उसके पास में ये सब रोकने की पावर थी क्योंकि वो मैट्रिक्स थी और इसीलिए अगले ही दिन वो अपनी पूरी बॉडी को कवर करके वो उस एड्रेस से पार्सल लेकर आती है। फिर वो सू की बॉडी को लिविंग रूम में घसीटते हुए लाती है और उस पार्सल को खोलती है। उस पार्सल के अंदर टर्मिनेशन इंजेक्शन था जिसका कलर ब्लैक था, जिससे कि सब्सटेंस यानी कि सू को हमेशा के लिए खत्म किया जा सकता था और मैट्रिक्स यानी कि बस Elisabeth ही रहेगी। लेकिन एक पल के लिए Elisabeth सोचती है कि 50 की उम्र में ही अपनी बॉडी की आधी से ज़्यादा खूबसूरती खो देने के बाद में ये सब कुछ खत्म करना सही होगा कि नहीं, कहीं उसने जो खोया है वो सब वेस्ट न हो जाए। लेकिन फिर से वो अपने उसी डिसीजन पर आ जाती है। उसे सू पर और भी ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि आज जो भी उसकी हालत थी वो सू की वजह से ही थी। गुस्से में उसी टर्मिनेशन इंजेक्शन को सू के दिल में इंजेक्ट कर देती है और इंजेक्शन की वजह से वो ब्लैक लिक्विड धीरे धीरे सू के अंदर जा रहा था। तभी Elisabeth की नज़र पास में रखे रेड रोजेस पर पड़ती है और उसे रियलाइज होता है कि सू है तो उसकी बॉडी का ही एक पार्ट। ये सब सोचकर Elisabeth इंजेक्शन पूरा इंजेक्ट नहीं करती है और सू को जगाने की कोशिश करती है। वो उसे सीपीआर देती है, लेकिन सू होश में नहीं आ रही थी और उसके नाक से खून भी निकल रहा था। तब Elisabeth स्विच का पाइप लेकर खुद के हाथ में और सू के हाथ पर इंजेक्ट करती है, पर सू का ब्लड बाहर नहीं आ रहा था। तब Elisabeth सू के हार्ट में उस पाइप को इंजेक्ट करती है और जब Elisabeth का ब्लड सू के हार्ट में जाता है तो सू खून की उल्टी करके होश में आती है। यहाँ पर पहली बार दोनों एक साथ होश में आए थे और दोनों एक दूसरे के सामने थे। Elisabeth को समझ में नहीं आ रहा था कि सू को क्या कहे और सू को भी समझ में नहीं आ रहा था कि दोनों एक ही समय पर कैसे जाग रहे हैं। तभी सू उसी टर्मिनेशन इंजेक्शन को देख लेती है और उस समझ जाती कि Elisabeth उसे मारने वाली थी। इस बात से सू बहुत ही गुस्सा होती है और Elisabeth को मारने के लिए उसके पीछे पड़ जाती है। Elisabeth बहुत ही कमजोर हो चुकी थी तो वो किसी तरह खुद को सू से बचाने की कोशिश कर रही थी। तभी सू Elisabeth को जोर से किक करती है, जिससे कि Elisabeth अपनी उसी बड़े फोटो से जाकर टकरा जाती है। फिर सू Elisabeth का गला घोटने की कोशिश करती है, लेकिन Elisabeth के हाथ में एक फ्लावर का पोट आ गया था, जिससे वो सू के सर पर मारकर बाथरूम के अंदर भाग जाती है, खुद को लॉक कर लेती है। पर सू अभी भी Elisabeth का पीछा नहीं छोड़ती है। वो बाथरूम के डोर को लात मारकर तोड़ देती है और अंदर आती है। फिर वो Elisabeth की बुरी तरीके से पिटाई करती है और वो उसके सर को मिरर पर दे मारती है। वो उसके सर को कभी मिरर पर तो कभी सिंक पर बार बार मार रही थी, जिससे कि Elisabeth का सर बुरी तरीके से जख्मी हो गया था और उसका बहुत सा खून भी बह गया था। लेकिन Elisabeth अभी भी जिंदा थी। वो फ्लोर पर रेंगते हुए लिविंग रूम में जाती है, पर वहां पर सू आ जाती है और उसे फिर से किक करके एक ग्लास के टेबल पर फेंक देती है, जिससे Elisabeth बहुत ही ज़्यादा जख्मी हो गई थी। ग्लास के टुकड़े उसकी बॉडी पर घुस गए थे और अब वो हिल भी नहीं पा रही थी।
सू उसके पास में आती है और बुरी तरीके से Elisabeth को लात मारने लगती है और उसे इतना मारती है कि Elisabeth की वहीं पर मौत हो जाती है। और सू Elisabeth के खून से लथपथ हो चुकी थी। उसे मारने के बाद में सू को याद आता है कि आज उसका सबसे बड़ा शो है, जिसके बाद वो Elisabeth की डेड बॉडी को उसी हालत में घर पर छोड़कर रेडी होकर एजेंसी आती है। वो खुद को नॉर्मल रखने का काफी ट्राई कर रही थी। उसका मेकअप, उसके बाल, उसका ड्रेस सब कुछ रेडी हो चुके थे। बस कुछ ही टाइम के बाद में सू की एंट्री थी, जो कि उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा लाइव शो होने वाला था कि तभी अचानक सू को चक्कर आने लगते हैं, उसके कान में पेन होने लगता है और उसे उल्टियां भी हो रही थी। सू तुरंत वॉशरूम में जाती है और वहां पर उसका एक दांत अपने आप निकलकर गिर जाता है। वो जब अपना दूसरा दांत टच करती है तो वो भी अपने ब्लड के साथ में निकल रहा था, मतलब कि कुछ ही देर में उसके सभी दांतों के साथ में यही होने वाला था। यह सब इसलिए हो रहा था क्योंकि Elisabeth एक मैट्रिक्स थी जिसे सू ने मार दिया और उसके मरने के बाद में अगर स्टेबलाइजर ही ना हो तो सू कैसे सर्वाइव करेगी। तभी सू को एक्टिवेटर के बारे में याद आता है जो कि अभी भी घर में था। वो सोचती है कि अगर एक्टिवेटर की वजह से Elisabeth के अंदर से वो निकल सकती है तो उसके अंदर से और भी ज्यादा ब्यूटीफुल लड़की निकलेगी, इसीलिए वो तुरंत घर जाने के लिए निकलती है। तभी रॉन कुछ शेयर होल्डर को लेकर उससे मिलने के लिए आता है। फिर उनके वहां से जाते ही सू लिफ्ट के अंदर जाती है और अब उसके नाखून भी उखड़ कर निकल रहे थे। किसी तरह सू वहां से निकलकर घर आती है और अपने सभी कपड़ों को खोलकर अपने अंदर एक्टिवेटर को इंजेक्ट करती है। वो यही प्रे कर रही थी कि उसके अंदर से एक बेटर वर्जन निकले। फिर उसके साथ वैसे ही होता है जैसा कि Elisabeth के साथ में हुआ था। सू की भी बोन टूटने लगती है और उसकी बैक दो पार्ट में फट जाती है और उसके अंदर से भी उसका एक और रूप बाहर आने लगता है। लेकिन उसके सेल का मल्टीपल डिवीजन हो रहा था और कुछ ही देर के बाद में सू के अंदर से जो रूप उसका बाहर निकला था वो खुद को ग्लास में देखता है। इसे इजीली समझने के लिए हम यहाँ पर उसे एक्स नाम देंगे। एक्स जब पहली बार खुद को आईने में देखती है तो खुद को देखकर ही डर जाती है। उसका हाथ कहीं और था और मुंह कहीं और, और तो और उसके ब्रेस्ट भी अपनी जगह पर नहीं थे। ऊपर से Elisabeth का फेस एक्स की पीठ पर था, उसे ग्रीन कलर की उल्टियां हो रही थी। ये सब भयानक चीजें होना ही थी क्योंकि Elisabeth मैट्रिक्स थी। सिर्फ उसी के अंदर से सेल और डीएनए एक बार डिवाइड होकर सब्सटेंस को पैदा कर सकते थे जो कि सू थी। अब उसको खुद ही जब एक सब्सटेंस थी तो उसके अंदर से एक और सब्सटेंस कैसे निकल सकता था। इसी वजह से सू के अंदर सेल और डीएनए का मल्टीपल डिवीजन हुआ और एक्स इतने भयानक तरीके से पैदा हुई। उस एक्टिवेटर के ऊपर लिखा भी गया था कि वो मैट्रिक्स के सिंगल यूज के लिए है और वो चीज सब्सटेंस के लिए नहीं है। फिर एक्स उसकी बॉडी को एक्सेप्ट करके सू की ड्रेस पहनने और मेकअप करने लगती है। उसका कान तक सही जगह पर नहीं था, लेकिन फिर भी वो इयररिंग उसी कान पर लगा लेती है। फिर वो Elisabeth का फोटो फ्रेम तोड़कर उसमें से Elisabeth के चेहरे को निकालकर अपने फेस पर लगा लेती है।
जिसके बाद में उसी हालत में एक्स शो के लिए जाती है। यहाँ पर मिलियंस लोग सू को देखने आए थे और रोन यहाँ पर सबसे ज्यादा प्राउड फील कर रहा था क्योंकि सू को उसी ने लॉन्च किया था। कुछ ही देर के बाद में एक्स स्टेज पर आती है। पहले तो वो सबको सू लग रही थी, लेकिन जब सब लोग उसे ठीक से नोटिस करते हैं तो सबके होश उड़ जाते हैं। बात करते करते एक्स के फेस से Elisabeth की फोटो हट जाती है और अभी भी उसके सेल डिवाइड हो रही थी, इसीलिए उसके फेस से एक ब्रेस्ट बाहर निकलकर स्टेज पर गिर जाता है। ऑडियंस उसे देखकर डर गई थी और चिल्लाने लगी थी। सभी उसे मॉन्स्टर कह रहे थे। तभी स्टेज पर कुछ मेल आकर एक्स को मारने और इधर उधर धक्का देने लगते हैं। एक आदमी स्टेज पर आकर एक्स का सर काटकर उसकी बॉडी से अलग कर देता है, लेकिन एक्स की बॉडी में अभी भी सेल डिवीजन हो रहे थे, तो इसीलिए उसका एक और सर बाहर निकलता है। साथ ही अब उसकी पूरी बॉडी से खून निकलने लगा था और वो खुद भी खून की उल्टियाँ कर रही थी। उसका ब्लड सभी ऑडियंस और क्रू मेंबर पर गिर रहा था। वहाँ के सभी लोग एक्स के खून से लथपथ हो रहे थे और डर के मारे इधर उधर भाग रहे थे। फिर एक्स एजेंसी से बाहर निकलने लगती है और इस दौरान पूरी एजेंसी का ऑफिस और सू के फोटो भी खून से सन चुके थे। वहां से एक्स भागते भागते हॉलीवुड की उसी रोड तक आती है जहां पर Elisabeth का नाम लिखा गया था और वहीं पर एक्स की पूरी बॉडी का मांस टुकड़ों टुकड़ों में रोड पर ही बिखर जाता है। बस बचा हुआ था तो सिर्फ एक्स की बॉडी से कनेक्टेड Elisabeth का वही फेस। फिर Elisabeth का फेस जमीन पर घसीटते हुए रोड पर लिखे गए अपने नाम के पास में आती है। वो आसमान के सितारों की तरफ देखकर अपने उसी दिन को याद करती है जब वो हॉलीवुड के सबसे बड़ी स्टार थी। और कुछ ही देर में Elisabeth के उसी चेहरे का नामो निशान मिट जाता है और यहाँ पर Elisabeth के सभी बॉडी के पार्ट और उसके सारे रूप खत्म हो जाते हैं, क्योंकि Elisabeth ने सू के अंदर टर्मिनेशन इंजेक्शन आधे से भी ज्यादा इंजेक्ट कर दिया था और एक्स सू के अंदर से निकली हुई थी। आखिरी में जो दूसरा सब्सटेंस निकला उसके ऊपर टर्मिनेशन इंजेक्शन का असर हुआ था और Elisabeth की कहानी पूरी तरीके से खत्म हो गई। फिर अगले दिन सड़क पर लिखे Elisabeth के नाम से खून को साफ किया जाता है, लेकिन एक टाइम पर सभी उसे भूल जाएंगे और ना ही सू को कोई याद रखेगा, क्योंकि उसके जगह कोई और खूबसूरत लड़की ले लेगी। Elisabeth को सिर्फ एजेंसी से निकाल दिया गया था। उसके पास में बहुत सारा पैसा था, घर था, वो अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ कर सकती थी। साथ ही उसके पास में फ्रेड था जो कि उसे अपने दिल से प्यार करता था और उसके लिए Elisabeth दुनिया की सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की थी। लेकिन अपने पुराने फेम को बचाने के लिए Elisabeth ने कुछ ऐसे कदम उठाए जिसने उसकी ज़िंदगी पूरी तरीके से बर्बाद कर दी। जो खुशी उसे चाहिए थी वो उसे कभी नहीं मिली, न उसे प्यार मिला, उल्टा उसके पास में जो कुछ भी था उसका सब कुछ छीन गया। इस मूवी की कहानी आज के सीनारियो को बड़ी अच्छी तरीके से दिखाती है कि किस तरीके से अपना फेम को पाने के चक्कर में लोग क्या-क्या कर जाते हैं, जबकि रियलिटी वो टाइम को एक्सेप्ट करना चाहिए और हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए। बुरे में भी अच्छाई ढूंढनी चाहिए और हमेशा पॉजिटिव रहकर अपने और अपने परिवार के लिए कुछ अच्छा करना चाहिए। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना।